हमारे साथ राजेश साहब हैं, ये उनसे बात कर रहे हैं। सर, झारखंड में तो उथल पुथल चली रही है, आपकी क्या हुई बैठक में, क्या निकला झारखंड के लिए निष्कर्ष?
देखिए, हम लोग चौथे स्तंभ का बहुत सम्मान करते हैं और जिस तरह से सूत्रों के हवाले से और मुखबिरों के हवाले से या यूं कहिए सीधे कि ईडी के हवाले से खबरें चलवाई जाती है कि सरकार अस्थिर हो रही है, गिरफ्तारी हो रही है, आदि आदि कई तरह की खबरें होती है। तो उस सम्मान के नाते हम लोग भी बैठक कर लेते हैं और बैठक करके हमने कह दिया है कि हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हैं और रहेंगे।
लगातार ये कहा जा रहा है कि सरकार गिर सकती है, मुख्यमंत्री बदल सकते हैं।
ये तो जिस दिन से सरकार बनी थी उसी दिन से उन लोगों का प्रयास है भारतीय जनता पार्टी का, और वो लगातार जो बच्चा चोर की भूमिका में है कि कैसे कुछ हो कि बच्चा चोरी करके भाग जाए, कोई आफत आए, ईडी कुछ वो करे, कोई विधायक लेके चले जाए, लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। सभी लोगों ने कल मिल बैठ करके फैसला लिया है कि हेमंत सोरेन जी मुख्यमंत्री हैं और आगे भी बने रहेंगे।
झारखंड में क्या सीट शेयरिंग का फॉर्मूला है? झारखंड यूनिट ने क्या बोला है मीटिंग में, कितनी सीटें?
नहीं, देखिए, मीटिंग में कहने की बात नहीं है, ना ही चैनल पे कहने की बात है। हम ये समझते हैं कि हम पहले जितनी सीटों पर लड़े थे और जिस तरह से हम लोगों का अलायंस बना हुआ है, कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है। जो हम लोग तय करेंगे वो सब गठबंधन, हाँ, संगठन के साथ साथ गठबंधन चौदह सीटों पर चुनाव लड़ेगी, ये तय है।
हमारे साथ महाराष्ट्र के अध्यक्ष नाना पटोले साहब हैं, आइए उनसे बात करते हैं। नाना साहब, क्या हुआ मीटिंग में, क्या तय किया गया है? पाँच, सात, आठ, कितनी सीटें आप लोग ने पिच की हैं महाराष्ट्र में?
देखो, ये मीटिंग जो थी भारत जोड़ो न्याय यात्रा की मीटिंग थी और यात्रा सफलतापूर्वक कैसे की जाए, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा को जिस तरह से जनता ने प्रतिसाद दिया था उसका आज भी छोटे बच्चे से बुजुर्ग तक उसका मैसेज आज भी राहुल जी के नेतृत्व में निकली हुई भारत जोड़ो यात्रा का है। और ये जो मणिपुर से मुंबई यात्रा निकलने वाली है, ये इस यात्रा को और सफलता से कैसा बनाया जाए उसकी ये मीटिंग थी। और
कहा गया कि सीट शेयरिंग को लेकर भी आप लोग का, आप लोग की अलायंस कमेटी से बैठक हुई है, कितनी कांग्रेस चाहती है सीट महाराष्ट्र?
ये ऑलरेडी देखो, महाराष्ट्र में आ, जो हमारा अलायंस है, या उद्धव ठाकरे जी हो या शरद पवार जी हो, हमारा एक ही मकसद है कि बीजेपी को सत्ता से बाहर करना और जो सीटें जिसकी मेरिट हो, जिस एरिया में हो, उस आधार पर निर्णय लेने का आ, हम लोगों ने निर्णय लिया है और उस आधार पर सीट शेयरिंग होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा।
आप लोग ने कितनी सीटों की दाव, दावे किए हैं आपके महाराष्ट्र के यूनिट?
एकदम क्लियर है हम लोगों की बात कि सीट किसको ज़्यादा मिलती कम मिलती ये इशू नहीं है। हमारा इशू महाराष्ट्र में है कि बीजेपी को महाराष्ट्र से आ, बाहर करना, यही हमारा मकसद है और उसके लिए हम तीनों मिलकर आ, काम शुरू कर दिए हैं।
राम मंदिर को लेके और अयोध्या को लेके कि किस तरह से आप लोग काउंटर करेंगे उस नैरेटिव को, बीजेपी के कुछ चर्चा हुई?
नहीं, उसके बारे में कोई चर्चा नहीं हुई, लेकिन शंकराचार्य जी जो हमारे हिंदू धर्म के मुखिया होते हैं, उनकी बात भी जो बीजेपी भगवान श्री राम का कॉन्ट्रैक्ट लेके घूम रही है, तो आ, हमारे शंकराचार्य जी मुखिया होते हैं, उनकी भी बात सुनना चाहिए और वो नहीं सुनते हैं तो, तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। लेकिन ये हमारे पार्टी में इस विषय पे कोई भी चर्चा नहीं, लेकिन मैं हिंदू धर्म से हूँ और जिस तरह से हमारे शंकराचार्य जी कहते हैं वो भी बात बीजेपी के शीर्ष नेताओं ने समझना चाहिए।
जितेंद्र आव्हाड ने एक बयान दिया है कि राम भगवान जो है वो नॉन वेजिटेरियन थे, मांसाहारी थे, तो इस पे बीजेपी ने सफाई मांगी है कि
देखो नहीं, वो देखो वो इशू उनका है, लेकिन भगवान श्री राम जी हमारा आस्था का विषय है, उनके बारे में ऐसा कोई नहीं बोले।
बीजेपी कह रही है सुप्रिया सुले और शरद पवार इस पर साफ करें कि जितेंद्र आव्हाड ने इस तरह से।
देखो उनके पार्टी का मामला है, वो लोग डिसाइड करें।
आपको लगता है इस तरह से बयानबाजी नहीं होनी चाहिए?
नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए।
तो यहाँ पे आप देखिए नाना पटोले साहब ये कहते हुए कि न्याय यात्रा को लेकर चर्चा हुई, जितेंद्र आव्हाड के बयान पे बोले कि पार्टी का विषय है और जहां तक राम का सवाल है वो हमारे लिए आस्था का विषय है।